नमस्कार, राधे राधे दोस्तों, आप सभी का इग वाफिर से बहुत-बहुत स्वागत है जिया दोस्तों, आज हैं फिर उपस्तित हैं एक महतपून जानकारी के साथ आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि नमक के इन उपायों से पती-पत्नी के रिस्तों में बढ़ेगा प्यार का जाएगा जी है दोस्तों आज का मारा टापिक बेहद ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो वीडियो को अन तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक माया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सकते ताकि इसी प्रका की रोचक जानकारियां समय से आप तक पहुंचती रहें तो आईए दोस्तों देद न करते वे वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं कि पती पतनी के बीच जगड़े कम करेंगे नमक के ये उपाय रिस्तों में तो खटास चलती ही रहती है सबसे ज़्यादा खटपट पती पतनी के ये रिस्तों में होता है जब ववाहिक जीवन में कई बार पती पतनी के बीच लड़ाई जगड़े अधीक होने लगते हैं तब वास्तु के अनुसार किये गए उपाय आपकी परिशानियों को बहुत दूर कर सकते हैं आज हम आपके ववाईक जीवन में लडाई जगडा दूर करने के लिए नमक के उपाय बताने जा रहे हैं नमक शिर्फ खाने का ही स्वाद नहीं बढ़ाता बलकि आपके ववाईक जीवन का ज्याय का भी बढ़ा सकता है बस आपको कुछ उप करना चाहिए पहला जो उपाय है वह कई बार दामपत्य जीवन में खुशिया नहीं रहती आए दिन पती पत्नी में किसी न किसी बात को लेकर जगड़े होते रहते हैं यदि ऐसा हो तो नमक के कुछ उपाय आपके लिए लाबकारी साबित हो सकते हैं आए जानते हैं छोटी छोटी नोग जोग से बचने के लिए कौन सा उपाय करना चाहिए जी है दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि छोटी छोटी नोग जोग से बचने के लिए अपने bedroom के एक कोने में सेंधा नमक या खड़े नमक का एक टुकडा लेकर रख दें पूरे एक महिने तक के लिए उस पर टुकडे को वहीं पर रहने दें जैसे ही एक महिना पूरा हो जाए तो उस नमक को वहां से हटा दें इस उपाय को करने से घर में शान्ती बनी रहती है साथ ही छोटी मोटी टकरार भी कम हो जाती है अगला जो उपाय है वह है घर के में गेट के लिए कई बार घर में नकरात्मकता के कारण भी लोगों के बीच लडाई जगडा देखने को मिलता है इसलिए अपने घर के में गेट पर लाल कपड़े में खड़ा नमक बांध कर लटका दें ऐसा करने से आपके यहां नकरात्मक उर्जा दूर हो जाएगी और हम आपके जीवन में खुशियां बनी रहेंगी अगला जो सबसे महत्वपूर्ण उपाय है नमक के पानी का पोच्छा रोजाना नमक के पानी का पोच्छा लगाने से भी पती-पत्नी का रिस्ता मजबूत होता है दोनों के बीच कलह शांत होती है साथ ही घर में नकरात्मक उर्जा नहीं रहती या फिर कह लें तो साथ ही घर में नकरात्मकता भी दूर होती है रोजाना ये उपाय करने से जल्द ही दोनों के बीच का विवाद सांत हो जाता है और उनमें प्रेम बढ़ने लगता है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने जाना नमक के उन कारगर उपायों के बारे में जिस्ते पती पतनीज के बीच का रिस्ता रिस्तों में प्यार का जायका बढ़ जाएगा तो दोस्तों कैसी लगी हमारी आज की जानकारी अगर आप सभी को हमारे यह वीडियो पसंद आया हो तो मारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भूलें धन्यवाद राधे राधे